अस्सलाम वालेकुम जी, welcome back to my channel Shasim vlogs, welcome to another video. आज की वीडियो एक बहुत ही ज़बरदस्त प्रोडक्ट से रिलेटेड रिव्यू वीडियो होने वाली है। मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अपना ऑनेस्ट रिव्यू इस प्रोडक्ट से रिलेटेड कि मेरा एक्सपीरियंस इस प्रोडक्ट को यूज़ करने के बाद कैसा रहा, और बिल्कुल ऑनेस्ट एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करूँगी। ऑनेस्ट रिव्यू होगा, बिल्कुल भी ये वीडियो स्पॉन्सर्ड नहीं है। ऐसा मत सोचिएगा कि अगर मैं किसी प्रोडक्ट को अच्छा कह रही होती हूँ वीडियो में या अच्छाइयाँ उसकी बता रही होती हूँ तो इसका ये मतलब नहीं होता कि वो वीडियो स्पॉन्सर्ड है, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं अपना ऑनेस्ट रिव्यू आपके साथ शेयर करती हूँ, एक्सपीरियंस अपना शेयर करती हूँ। उस प्रोडक्ट को यूज़ करते हुए मुझे काफ़ी टाइम हो चुका होता है और अगर कोई उसका साइड इफ़ेक्ट मुझे नज़र आता है या उसकी कोई कमी या उसकी कोई जो सा वो आप कह सकते हो कॉन्स उसमें नज़र आते हैं तो वो मैं आपके साथ ऑनेस्टली वो भी शेयर करती हूँ। बट आज की वीडियो में जो मेरे पास प्रोडक्ट है बहुत ही ज़बरदस्त ग्लैमरस फेस का कॉम्पैक्ट पाउडर है। Guys believe me, this compact powder is super bomb dot com, यानी कि इतना बेस्ट, इतना बेस्ट ये फेस पाउडर है ना कि आपको ये लगा लेने के बाद किसी फाउंडेशन की भी ज़रूरत नहीं है। बस अगर आपने कहीं डे टाइम में जाना है तो फिर तो आप सोचो भी ना ना, बल्कि आपको बीबी क्रीम लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, फाउंडेशन तो छोड़ो। इतना ज़बरदस्त ये कॉम्पैक्ट पाउडर है। इसमें S P F thirty five भी है, natural U V oil free foundation है, टू वे केक है। टू वे केक किस तरह से है वो मैं आपको वीडियो में आगे चल के बताऊँगी। सबसे पहले इसकी पैकेजिंग की अगर बात करें तो बहुत ही क्यूट सी इसकी पिंक कलर की, लाइट पिंक कलर की इसकी पैकेजिंग है और प्लास्टिक मटीरियल है, लेकिन बहुत ज़बरदस्त क्यूट सी पैकेजिंग है इसकी। मैंने जो यहाँ पर शेड्स यूज़ किए हैं इसके वो ज़ीरो सिक्स हैं। ये दोनों मेरे बिल्कुल फिनिश हो चुके हैं। कम अज़ कम मैं दो साल से ज़्यादा का टाइम हो गया ये फेस पाउडर्स मैं यूज़ कर रही हूँ। और इसमें टोटल सिक्स शेड्स आते हैं। आप इनकी वेबसाइट से जो है वो इनके शेड्स जो हैं वो देख सकते हो कौन कौन से हैं। मैं यहाँ पे पिक्चर भी ऐड कर दूँगी। ये देखें बिल्कुल फिनिश कर चुकी हूँ मैं। और ये दोनों ही जो हैं वो मैंने इनके ऑफिशियल पेज जो इनका इंस्टाग्राम पे है ग्लैमरस फेस का, वहाँ से मंगवाए थे, ऑनलाइन ऑर्डर किए थे। और ऑनलाइन इनकी जो प्राइस है ग्लैमरस फेस के पेज पे वो इस वक्त सेवन हंड्रेड है। और आजकल वहाँ पे सेल भी चल रही है, आपको काफ़ी कम प्राइस में, I think twenty two percent sale चल रही है, तो कम प्राइस में भी आपको मिल जाएगा। थर्ड वन जो है वो मैंने कम अज़ कम कोई यही कोई दो महीने पहले परचेज़ किया था और ऐसे ही लोकल मार्केट से मैंने पता किया तो मुझे वहाँ पे ये अवेलेबल नज़र आया। That's why मैंने वहीं से ले लिया कि अब ऑनलाइन कौन मंगवाए, ईद में इतने थोड़े से दिन रह गए थे, छोटी ईद से चंद दिन पहले ही मैंने ये परचेज़ किया था। लेकिन यकीन करें वहाँ से मुझे काफ़ी रीज़नेबल प्राइस में मिल गया। और ये नहीं कि इसकी कोई मतलब क्वालिटी में कोई फ़र्क होगा, सेम टू सेम वही ओरिजिनल चीज़ मुझे प्रोडक्ट मिली है। और ये ज़ीरो फाइव वहाँ से शेड मुझे मिला है क्योंकि सिक्स वहाँ पर अवेलेबल नहीं था और फाइव भी जो है वो सिक्स से ऑलमोस्ट मिलता जुलता ही था, बिल्कुल उसके करीब करीब ही था। ये बैक पे इसके सारे इंग्रेडिएंट्स इस तरह से मेंशन है, इसकी एक्सपायरी और मैन्युफैक्चरिंग डेट यहाँ पे मेंशन है। और मार्केट से ये जो है वो मुझे फोर फिफ्टी का मिला है। Can you believe that? Official page पे इनकी प्राइस सेवन हंड्रेड चल रही है। ये देखें, अभी तक मैंने इसके शीशे का कवर भी नहीं <laughs> उतारा है, जबकि यूज़ मैं इसको काफ़ी हद तक कर चुकी हूँ। और इस तरह से इसके बॉटम में जो है वो एक क्यूट सा स्पंज भी अवेलेबल होता है। चाहो तो आप स्पंज से अप्लाई करो, चाहो तो आप ब्रश के साथ अप्लाई कर लो। टू वे केक ये इस तरह से एक तो आप इसको ड्राई फॉर्म में भी जिस तरह कॉम्पैक्ट पाउडर लगाते हैं उस तरह से लगा सकते हो आप। जैसे अगर आपने फाउंडेशन लगाई है उसको सेट करने के लिए आप इसको एज अ सेटिंग पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। और जस्ट वैसे आपने अपने फेस पे ड्राई इसको अप्लाई करना है इस तरह से, तो ये देखें जितना आप इसको ब्लेंड करते जाओगे उतना ये स्मूथली आपकी स्किन में ब्लेंड हो जाएगा और बिल्कुल भी वो अलग से उठा उठा नज़र नहीं आएगा। और अगर आप चाहो तो आप इस स्पंज को गीला करके भी ये कॉम्पैक्ट अपने फेस पे लगा सकते हो, बिल्कुल फाउंडेशन का काम देगा ये आपकी स्किन पे। ऐसे लगेगा कि जैसे आपने कोई फाउंडेशन ही अप्लाई कर लो कर रहे हो। जैसे वो पहले होते थे ना एक वो I think क्रायलॉन के अभी भी शायद आते हैं वो पैन केक्स जो होते थे, उसमें आप स्पंज को गीला करके यूज़ करते थे ना। मैंने भी वो यूज़ किए हुए हैं, काफ़ी पहले की बात है, यानी कि <laughs> काफ़ी साल पहले की बात है जब मैंने वो यूज़ किए थे। तो ये बिल्कुल उस तरह से ये टू वे केक है कि चाहो तो आप इसके स्पंज को गीला करके भी यूज़ कर सकते हो और चाहो तो आप जो है वो इसको ड्राई भी अपने स्किन पे अप्लाई कर सकते हो। और मैं इसको मोस्टली अभी तक मैंने वैसे कभी भी इसको गीला करके अप्लाई नहीं किया क्योंकि मुझे ज़रूरत ही नहीं पड़ी। मेरी स्किन इतनी ऑयली है ना कि थोड़ी देर बाद ही मेरी स्किन पे इतने अच्छे से सेट हो जाता है ना कि लगता है कि जैसे मैंने कोई फाउंडेशन ही अप्लाई की हुई है। मैं जस्ट कहीं बाज़ार वगैरह जाना हो तो जस्ट अपनी स्किन पे टोनर अप्लाई किया, सीरम अप्लाई किया एंड then primer लगा लेती हूँ ताकि ये अच्छे से सेट रहे मेरी स्किन पे। और उसके बाद इसको अप्लाई करती हूँ मैं ब्रश के साथ। हमेशा मैं स्पंज बहुत कम यूज़ करती हूँ, जब कभी किसी फंक्शन पर बीबी क्रीम लगाई हो मैंने, फाउंडेशन तो मैंने आज तक कभी नहीं यूज़ की ना। बीबी क्रीम ही लगाती हूँ जब किसी शादी वगैरह के इवेंट पे जाना हो, और फिर बाद में उसको भी जब सेट करने के लिए वो ऑयल को एब्जॉर्ब करने के लिए फिर मैं इसके स्पंज का यूज़ करती हूँ। अदरवाइज़ मैं हमेशा ब्रश का यूज़ करती हूँ और बहुत बिलीव करें ब्रश से भी बहुत अच्छे से ये अप्लाई होता है। तो मेरी स्किन पे तो ये बहुत अच्छे से सूट करता है, मुझे कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ी। दो साल पहले तकरीबन मुझे दो साल से ज़्यादा का ही टाइम हो गया इसको यूज़ करते हुए। उससे पहले जो है वो मैं एस टी लंदन की कॉम्पैक्ट्स यूज़ करती थी, लेकिन उसके बाद जब से मैंने ये अप्लाई करना स्टार्ट किया ना अपनी स्किन पे, बिलीव करें मुझे किसी और कॉम्पैक्ट की तो ज़रूरत ही नहीं पड़ी ना। बहुत अच्छे से ये मेरी स्किन पे एडजस्ट हो जाता है, सेट हो जाता है। सो इसके आप बाकी के शेड्स इनके इंस्टा के पेज से भी देख सकते हो कि टोटल इसमें सिक्स शेड्स आते हैं। आप वो अपनी टोन के हिसाब से जो सा वो सेलेक्ट कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।